दोस्तों नमस्कार, एक और बैंकों में डिजिटल रुपया एप्लीकेशन लॉन्च हो गया है। बैंक का नाम है IDFC first bank. तो आप यहां पे देख सकते हैं गूगल प्ले स्टोर में ये एप्लीकेशन, चलिए हम इंस्टॉल कर लेते हैं। तो ये एप्लीकेशन आपको कैसे मिलेगा, इस एप्लीकेशन का लिंक आपको टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा। टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको प्रोवाइड कर दिया जाएगा। वहाँ से क्लिक करके इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं, IDFC first bank का डिजिटल रूपी। तो चलिए डाउनलोड होने देते हैं। इसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं कुछ इस तरह से आपको होम पेज दिखेगा। उसके बाद ये होम पेज है। उसके बाद यहाँ पे आपका प्रोफाइल दिखेगा। उसके बाद ट्रांजैक्शन स्क्रीन आपको यहाँ पे दिखेगा। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं जो करेंसी है डिजिटल, वो यहाँ पे आपको दिखेगा। तो IDFC first bank का डिजिटल रुपया डाउनलोड हो चुका है। तो चलिए यहाँ से हम ओपन कर लेते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं India central bank digital currency powered by IDFC first bank. तो यहाँ पे इंटर वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे, अलाउ वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे, तो फिर से अलाउ करेंगे। इसके बाद टर्म एंड कंडीशन एक्सेप्ट यहाँ पे आपको करना पड़ेगा। तो चलिए यहाँ पे एक्सेप्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं। इस तरह से यहाँ पे आप स्किप कर देंगे। इसके बाद आपको रजिस्ट्रेशन करने के लिए स्टार्ट रजिस्ट्रेशन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। इसके बाद अगर आपके पास IDFC first bank का अकाउंट है तो उसी मोबाइल नंबर को आप सेलेक्ट करें जिसमें आपका खाता है, तो उसी को अभी ये फीचर दिया गया है। तो यहाँ पे अगर आपका खाता है तो यहाँ पे सिम 1 पे क्लिक कर देंगे और वेरीफाई सिम पे क्लिक कर देंगे। तो यहाँ पे आपको सिम का वेरिफिकेशन प्रोसेस चालू हो गया है। तो आपके सिम में जो है अनलिमिटेड पैक से रिचार्ज होना चाहिए। तो यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों इनवाइट ओनली प्रोग्राम, तो जो जिसको इनवाइट किया गया है IDFC first bank के तरफ से, उसी को ये सर्विस प्रोवाइड किया गया है। तो दोस्तों अगर आपके पास IDFC first bank का खाता है तो इस एप्लीकेशन को आप जो है यूज कर सकते हैं। क्योंकि मेरे पास खाता नहीं है इसीलिए हम इस एप्लीकेशन को यूज नहीं कर पा रहे हैं। तो इस एप्लीकेशन का लिंक आपको टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा और टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अगर यहाँ से आगे का प्रोसेस आप देखना चाहते हैं तो बिल्कुल सेम प्रोसेस है। उसके लिए मैंने ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का तरफ से जो एप्लीकेशन आया है उसमें और इसमें दोनों में सेम है। आप रजिस्ट्रेशन प्रोसेस और कैसे डिजिटल रुपया बाय करते हैं, कैसे सेल करते हैं, सारा कुछ डिटेल बताया गया है, आप जाके वो देख सकते हैं। हालांकि अगर किसी के पास IDFC first bank का अकाउंट मिलता है तो मैं आपको वीडियो बना के देने का प्रयास करूंगा। जाइए टेलीग्राम चैनल पे, आपको ये IDFC first bank का लिंक आपको मिल जाएगा। तो आप डिजिटल रुपया इस्तेमाल कर सकते हैं IDFC first bank के तरफ से।